नमो अरहन्तानम नमो अरहन्तानम नमो अरहन्तानम ये सारा विश्र का इतिहास बतलाएगा स्वास्ट का इतिहास बतलाता है कि कम खाने वाले लोग स्वास्ट रहे हैं दिरगायू बने हैं वो ज्यादा ठूस कर खाने वाले जल्दी मरे हैं और दिमार रहे हैं उनोदरी भी उपवास से कम नहीं है, अन्सन से कम नहीं है, अपा हारा, अलपा हार, कम खाओ, धारना बन गई, इतना तो रोज खाना ही चाई, प्राचीन काल की धारना भिन्नती, प्राचीन काल में नास्ता नहीं होता था, आज यह अंदोलन चल रहा है, कि नास्ता छोड़ो स्वस्त रहना है तो नास्ता छोड़ो यहाँ चल रहा है कि उस समय तो नास्ता नहीं था जब नास्ता ही नहीं था तो उस ते ही तीकिने की तो बात ही नहीं थी कोई नास्ता नहीं था कि अगर एक भक्तंच भोजन एक भक्त का भोजन जो एक भक्त भोजन करता है एक बार भोजन करता है बिमारियों की आसनका अप्रिया कम हो जाएगी हम देखते हैं महादीर ने जितने कस्ट सहे उनके सरीर में इतने कस्टों को जेला ताकत कहां से आई कहां से आई ताकत अल्प भोजन के कारण ताकत खर्ट कम होती थी कारण है कि हमारी प्रान उर्जा पेदा होती है नाभी के आज़ पास जिसे हथ योग में समान प्रान कहा गया पांस क्रकार की प्रान उनमें समान प्रान ये समान प्रान उर्जा पेदा करता है उर्जा पेदा करने का एक यंत्र है ये नाभी का परिपास उर्जा पेदा होती है और वे उर्जा सारे शरीर के लिए संचालक सक्ति बनती है किन्तु ज़्यादा खाने बादा है उर्जा कम हो जाएगी समान प्राण भी कम काम करेगा अपान भी कम काम करेगा यह निश्चित है कि ज्यादा भोजन और कब्ज दोनों का गश्च बन रहे हैं कि ज्यादा खाओ कब्ज बनेगी सोचते तो यह हैं कि ज्यादा खाएं तो रेतन अच्छा हो जाएगा कब्ज नहीं रहेगी किन्तु ज्यादा खाओगे इसका मतलब है कब्ज हो जाएगी इसका कारण साथ है कि पचेगा नहीं कच्चा रस बनेगा तो कच्चा रस निकलना मुश्किल होता है सीधा पानी नाली में से जा सकता है किन्तु गंदा पानी कीचर साथ में आ गया तो नाली के बीट में ही रुका पड़ा रहेगा रास्ता भी बंद हो जाएगा पब्जिक का सबसे बड़ा कारण है अति भोजन या गरिष्ट भोजन जो पस्ता नहीं है तो प्रान उर्जा पैदा नहीं होगी और प्रान उर्जा पैदा नहीं होगी तो फिर सारी दिमारियां सुस्ती मन की उदासी, बेचेनी, भवडाहर्थ ये सारी स्थितियां पैदा रहेगी अर्प अहार, कम खाना, उनोदरी करना बहुत बड़ा चत्व है भगवान ने बतलाया, उस समय की भासा में एक पुरुस का आहार 22 कवल होता है, 22 कवल, अब 32 कवल आहार में एक कवल कम खाता है, दो कवल कम खाता है, उनो दरी, और वोग ज़्यादा कम करता है, तो अपार्च उनो दरी, यानि उनो दरी के भी कई प्रकार हो जाते हैं, आईरबेट के आचारिय बतलाते हैं कि भोजन कितना करना चाहिए कि भोजन को चार भागों में विभक्त कर देना चाहिए दो भाग तो भोजन जितनी भूखो उसका दो भाग भोजन एक भाग पानी के लिए और एक भाग खाने के बाद जो बायू बनती है उसके लिए अब चार भाग एक साथ ही कर लेता है तो ने पानी के लिए अवकास रेता और ने बायू के लिए रहता तब कहते है तेज पर अफारा आ गया आंते फट रही है वे शिटी बन जाती है और शिटी ऐसी बनती है जो बोजनभट कहलाती है ना बोजनभट कोई एक कहानी आती है कि मत्षुरा की या वहां की कोई कहानी है सास ने कहा कि बहुरानी खाच बिछा दो क्यों? कि तुमारा सफुर भोजन करने गया है आने की बाद एक संधी तिक नहीं पाएगा उसे लेटना पड़ेगा इसलिए खाज पहले शी तयार कर दो बोली साथ ऐसा होता है, हमारी यहां तो ऐसा नहीं होता तो क्या होता है हमारे यहां तो जब भोजन करने जाते है जाते हैं पैदल लाना होता है खास में डाल कर यह सिखी बन जाती है तो ऐसे लोग भोजन भत्य तो हो सकते किन्त और कोई बड़ा काम नहीं कर सकते बड़ा काम करने के लिए पेट को काफी दिश्राम देना पड़ता है तो उसमें उन्हों दरीका बहुत बड़ा महत्व है बृत्ती संक्षीत करना यह आज गहुत महत्व पूर्ण बन गया हमारी द्यनों में परंपरा रही आज पांच द्रब्शी ज्यादा नहीं खाऊंगा और एक दिकाश हुआ आयम दिल का तो बस केवल एक अनाश लोग तो सोचते हैं कि आहर संतुलित नहीं हुआ बोजन संतुलित नहीं हुआ इंतो एक अहार करने वाले बहुत वार्ष वास्टे को ठीप करने थे ठीप हो जाता है प्राक्रिटिक चिकिट्षा का जो सिध्धन करहा एक साथ बहुत चीजें मत खाऊ मैंने स्वयम प्राक्रिटिक चिकिट्षा बहुत बस पहले कराई थी तो जो प्राक्रिटिक चिकिट्षा था माता जीन उसने कहा आप सीरा खाना चाये तो खा सके तो मैंने बाग में दो ख्भाता नहीं हूं कि खाना चाय तो खा सकते हैं पर एक सर्फ है, कि केवल सीरा ही खाय और कुछ मत खाये ता उसाई. बस एक ही चीज खा ले। यह प्रयोगम्म्मे तो नहीं किया खाने का, पर एक शिधान्त है उनका, कि एक चीज खाओ या कम चीजे खाओ, यह प्राक्रिक्टिक्तिक्ट्सा की दृष्टिशे से बड़ा महत्पूर्शिधान्त है, यह जो द्रव्य का धीवीक है, बहुत महत्पूर्ण है, इतनीशे ज बारात आई, 150 आइकम में बनाए तो फिर बारात आई ही क्या। एक भाई आया और बोला कि मैंने अमुक होतल में दिल्ली में साधी की। अपने लड़की की। और इतने आइकम बनाए 50, 57 कि एक और भी पूरा नहीं सकता। तो मैंने तत्काल कहा, तुमने ये काम तो किया, परसाथ में एक होस्पिटल बनाया या नहीं बनाया। तो इतनी चीजे बनाई है इतना खाएगा, तो बिमार होना जरूरी है। और बहुत सारे होते ही हैं, बारात के बाद बहुत लोग बिमार कर जाते। कड़ियों को तो वहीं हार्ट केल भी हो जाता है। निकल के निकल के निकल के जाता है।